दोस्तों, अगर आप sanatan dharm से हैं तो आपने parikrma तो कभी ना कभी की होगी, चाहे फिर भगवान के चारों ओर, मंदिर के चारों ओर या किसी पेड़ के चारों ओर। पर क्यों की जाती है parikrma और क्या है इसके पीछे का साइंस, चलिए जानते हैं। पर उससे पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, ब्रह्मांड में कोई ऐसा कण नहीं जो किसी चीज के चारों ओर घूम ना रहा हो। चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर, सूर्य आकाशगंगा के चारों ओर और आकाशगंगा वर्गो क्लस्टर के चारों ओर और वर्गो क्लस्टर अपने से बड़े द्रव्यमान के चारों ओर। पर इसमें ध्यान देने वाली बात यह है, parikrma करने वाली कोई भी चीज अपने से बड़ी आकार की चीज की parikrma करती है। द्रव्यमान में यह अंतर ज्यादा ना हो तो parikrma तो होगी। यह दोनों चीजें किसी भारी बिंदु की parikrma करने लगेंगे और आपस में तनाव की स्थिति में आ जाएंगे। परंतु द्रव्यमान में अधिक होने पर बड़ी चीज को छोटी चीज की जिम्मेदारी लेनी पड़ती है, जैसे सूर्य धरती की, धरती चांद के अस्तित्व की जिम्मेदारी लेते हैं। इसलिए हिन्दू धर्म में किसी भी चीज की parikrma करते समय, चाहे भगवान, पेड़, अग्नि, हम उनके सामने छोटे बनकर अपने भाग्य की सारी जिम्मेदारी उन्हें सौंप देते हैं। ऐसे ही sanatan संस्कृति और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर और लाइक करें।